बिहार में सियासी घमासान जोरों पर है। इस बार बिहार के कई धुरंधर चुनाव मैदान में नहीं हैं। उनकी जगह बेटों के साथ साथ बहू और बेटियों ने संभाली है। कई ऐसी बेटियां चुनावी समर में कूद चुकी हैं जो अपने पिता या ससुर की विरासत को आगे ले जाने को तैयार हैं। इनमें से कुछ तो राजनीति में बिल्कुल नई हैं तो कुछ के पास राजनीति करने का पहले से अनुभव है। कोई बेटी MBA करके मल्टीनेशनल कंपनी में काम करती थी तो किसी ने लंदन से पढ़ाई की है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihartics. Bihartics के ओपन सिग्नल में आज राजनीति की विरासत संभालने आई बहू और बेटियों की बात।
पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय दिग्विजय सिंह की बेटी Shreyasi Singh जमुई से, विनोद चौधरी की बेटी Pushpam Priya Chaudhary बिस्फी से, राजद नेता जयप्रकाश यादव की बेटी Divya Prakash तारापुर से, पूर्व सांसद कमला मिश्र मधुकर की बेटी Shalini mishra केसरिया सीट से चुनाव लड़ रही हैं, तो वहीं बाबू बरही से मंत्री कपिल देव कामत की बहू Meena Kamat, कटोरिया से सोनेलाल हेम्ब्रम की बहू निक्की हेम्ब्रम, तो हिसुआ से पूर्व मंत्री आदित्य सिंह की बहू Neetu Singh चुनाव मैदान में हैं। आइए जानते हैं कौन है ये बहू बेटियां। Pushpam Priya Chaudhary सोशल मीडिया पर बिहार की एक बेटी छाई हुई है। वह चुनाव से जुड़े अपने हर गतिविधि को अपडेट कर रही हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं Jdu के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व एमएलसी विनोद चौधरी की बेटी Pushpam Priya Chaudhary की। चुनावी मैदान में कूदने से पहले उन्होंने अपनी नई प्लूरल्स पार्टी बनाई है। उनकी पढ़ाई लंदन से हुई है। वह खुद मधुबनी जिले की बिस्फी विधानसभा से चुनाव लड़ेंगी। Shreyasi Singh राज्य के चर्चित नेता स्वर्गीय दिग्विजय सिंह की बेटी Shreyasi Singh को राजनीति विरासत में मिली है। श्रेयसी वर्ष 2018 में कॉमनवेल्थ गेम्स में शूटिंग में गोल्ड मेडल जीत चुकी हैं। उनकी मां पुतुल देवी ने भी पिछला लोकसभा चुनाव लड़ा था। अर्जुन पुरस्कार विजेता Shreyasi Singh बिहार में विकास की नई कहानी लिखना चाहती हैं। वे इस चुनाव में जमुई से भाजपा की प्रत्याशी हैं। Neetu Singh हिसुआ से congress प्रत्याशी और बिहार के पूर्व पशुपालन राज्य मंत्री स्वर्गीय आदित्य सिंह की बहू Neetu Singh मैदान में हैं। नीतू के पति शेखर सिंह उर्फ पप्पू सिंह की छवि दबंग के तौर पर रही है, लिहाजा राजनीतिक विरासत को बढ़ाने की जिम्मेदारी Neetu Singh ने संभाली है। इलाहाबाद डीम्ड यूनिवर्सिटी से स्नातक नीतू समाज सेवा में सक्रिय रही हैं। खेती उनका व्यवसाय रहा है। Divya Prakash। Divya Prakash का राजनीतिक करियर नहीं है। अपने पिता पूर्व मंत्री जयप्रकाश नारायण यादव के बलबूते राजद से टिकट पाने में सफल दिव्या पहली बार तारापुर विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ रही हैं। दिव्या कहती हैं कि पिता के पद चिन्हों पर चलते हुए तारापुर की बेटी बनकर समाज के लोगों की सेवा करूंगी। महिला शिक्षा और महिला सशक्तिकरण के साथ विकास कार्यों को केंद्रित करूंगी।
Meena Kamat. बाबू बरही से इस बार मंत्री कपिल देव कामत की जगह Meena Kamat मैदान में हैं। मीना एमए पास हैं और जिला परिषद की सदस्य भी हैं। कपिल देव कामत पहली बार 2005 में एमएलए बने थे। स्वास्थ्य कारणों से कामत चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, लिहाजा बाबू बरही विधानसभा सीट से Jdu प्रत्याशी के रूप में उनके छोटे बेटे की पत्नी Meena Kamat को उतारा गया है। Shalini mishra. केसरिया से Jdu ने Shalini mishra को उम्मीदवार बनाया है। वे पूर्व सांसद स्वर्गीय कमला मिश्र मधुकर की बेटी हैं। शालिनी कहती हैं कि उनकी मां डॉक्टर कामना मिश्र भी छात्र जीवन से ही राजनीति में सक्रिय थीं। शालिनी मार्केटिंग में MBA हैं और विभिन्न कंपनियों में 22 वर्षों तक काम कर चुकी हैं। सीपीआई में रह चुकी शालिनी कहती हैं वे नीतीश कुमार से प्रभावित होकर Jdu में आई हैं। Doctor Nikki Hembram. Doctor Nikki Hembram Katoria से भाजपा की प्रत्याशी हैं। वे कटोरिया पूर्वी सीट से जिला परिषद सदस्य भी रही हैं। 2015 के विधानसभा चुनाव में ससुर सोनेलाल हेम्ब्रम की तबीयत खराब होने के चलते भाजपा ने डॉक्टर निक्की को टिकट दिया था, लेकिन वे Rjd की स्वीटी सीमा हेम्ब्रम से लगभग 10,000 वोटों से हार गई थीं। इसके बाद भी डॉक्टर निक्की पार्टी कार्यक्रमों में सक्रिय रही हैं।
आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल Bihartics को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लें। खुश रहें और मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।